नमस्कार। लिव इन रिलेशनशिप आजकल बड़ी बड़ी मेट्रो सिटीज में ये चलन बहुत चल रहा है। कपल बिना शादी किए हुए दोनों परिवार से अलग रहते हैं, पति पत्नी की तरह रहते हैं पर शादी नहीं करते, अपनी शारीरिक ज़रूरतें एक दूसरे से पूरी करते हैं, हर तरह का वो बर्ताव करते हैं जैसे पति पत्नी करते हैं। लिव इन रिलेशनशिप आजकल ट्रेंड में बहुत चल रहा है। बहुत से जने इसका समर्थन भी करते हैं, बहुत से जने कहते हैं कि यह गलत भी है। बहुत से जने कहते हैं कि शादी से पहले लिव इन में रहना चाहिए ताकि एक दूसरे के अच्छी तरह से जान सके। ठीक है, शादी से पहले एक दूसरे से जान सके, लेकिन लिव इन रिलेशनशिप में अगर आप रह रहे हो ना, तो आपको कुछ बातें ध्यान रखनी होगी। अभी हाल ही में एक इंसिडेंट हुआ आफ्ताब और श्रद्धा का। आफ्ताब और श्रद्धा भी अपने परिवार से अलग रहकर दूसरे शहर में रहकर लिव इन में रह रहे थे। श्रद्धा का अपने परिवार से कोई टच नहीं था और दोनों कपल के बीच में ऐसी घटना घटी कि पुलिस की स्टडी कहती है कि आफ्ताब ने श्रद्धा के पैंतीस टुकड़े किए और अलग-अलग जगहों पर फेंक दिए। अगर आप भी लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हो तो ये कुछ बातें आपको ध्यान रखनी होगी, वरना आपके साथ में भी कुछ गलत घट सकता है। लिव इन रिलेशनशिप में रहते हुए आपको कुछ न कुछ तो सावधानियां रखनी होगी। और अधिकतर तो क्या होता है, अधिकतर तो लिव इन रिलेशन में रहते तो अधिकतर फैमिली वो राजी नहीं होती, फैमिली उस चीज़ को लेकर हाँ नहीं करती, तो वो क्या करते हैं, फैमिली से लड़ झगड़ कर अलग रहते हैं। और जब एक दूसरे का रिश्ता टूटता है तब उन पर दुखों का पहाड़ पड़ता है। वो किधर जाए, ना तो इधर फैमिली है, ना इधर फ्रेंड है, ना इधर समाज है, वो किधर जाए। तो अगर आप भी लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हो तो कुछ बातें आपको ध्यान रखनी बहुत जरूरी है। लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हो तो सबसे पहले अपने परिवार को नॉलेज दें, अपने परिवार की सहमति लें। आप लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हो किसी के साथ में, लेकिन आपके परिवार को खबर होनी चाहिए। अगर आप अपने परिवार से अनबन रहकर आप किसी के साथ रह रहे हो और इन केस अगर आप दोनों के बीच में कुछ भी हुआ तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? आप अकेले पड़ जाएंगे। आपके परिवार वाले आपके सपोर्ट नहीं करेंगे, आपके समाज वाले सपोर्ट नहीं करेंगे, तो आप किधर जाओगे? लिव इन में रह रहे हो आप, लिव इन रिलेशनशिप में, तो सबसे पहले आपको परिवार को खबर होनी चाहिए, आपके माता पिता को, आपके भाई को खबर होनी चाहिए कि यार कि मेरे वो रहने वाले वहाँ पर लिव इन रिलेशनशिप में रह रही है।
अगर आप ये चीज़ नहीं करोगे ना तो आपके लिए मुश्किल खड़ी हो सकती है। उसके लिव इन रिलेशनशिप के साथ साथ आप जिसके भी साथ रह रहे हो तो कुछ भी अगर मन मुटाव हो, कुछ भी बात हो, तो अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर करना, अपने परिवार से ज़रूर शेयर करना। अगर आप लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हो और अगर आप कुछ भी कपल, आप दोनों के बीच में कुछ भी मन मुटाव होता है या कुछ भी ऊपर नीचे होती है, कुछ भी बात होती है, तो आप दोनों एक दूसरे अगर मैटर सोल्व करोगे तो आपके लिए मुश्किल हो सकता है। आपके बीच में कुछ भी हो रहा है तो अपने दोस्तों से शेयर करें, अपने माँ बाप से शेयर करें, हर चीज़ उनसे, क्या पता वो अच्छा सजेशन आपको दे और आप दोनों के बीच में शांति हो जाए। वरना अगर आप लिव इन में रह रहे हो और ना आपके दोस्तों को पता है, ना आपके परिवार को पता है और आपके साथ में क्या हो रहा आपको पता ही नहीं, तो फिर आप वो लिव इन रिलेशनशिप आपके लिए अच्छी कैसे हो। अगर आप दोनों के बीच में रिलेशनशिप अगर टॉक्सिक हो जाए, टॉक्सिक रिलेशन यानी जहरीला रिलेशन, अगर आप दोनों के बीच में टॉक्सिक रिलेशनशिप हो तो तुरंत उस रिश्ते को तोड़ देना, उसको आगे मत बढ़ाना। इस उम्मीद के साथ में मत जीना कि आज मेरा रिश्ता ठीक हो जाएगा, आने वाले भविष्य में हम दोनों वापस प्रेम से रहेंगे, इस उम्मीद से मत जीना। हाँ ठीक है, एक बार उसको मौका देना, दो बार देना, लेकिन जब आपका रिलेशनशिप नहीं सुधरे और टॉक्सिक से टॉक्सिक होता जाए तो उस रिश्ते को तोड़ देना। टॉक्सिक रिलेशन में क्या होता है? टॉक्सिक रिलेशनशिप में एक दूसरे कपल एक दूसरे से मारपीट करते हैं, गुस्सा करते हैं, गाली गलौज करते हैं और आए दिन ऐसी घटना घटती रहती है, तो समझ लेना कि वह रिश्ता आपके लिए टॉक्सिक हो चुका है। उस रिश्ते को ख़त्म करना ही आपके लिए बेहतर होगा, वरना वो आपकी ज़िंदगी के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। आपके पार्टनर पर आपको शक होना तो अपने परिवार को बताएं, अपने दोस्तों को बताएं, अपने और किसी रिलेटिव को बताएं। कभी-कभी आप लिव इन में रहते हो और आपका पार्टनर हो सकता है आपके साथ बेवफाई कर रहा हो, हो सकता है कि आपको मारपीट कर रहा हो, हो सकता है आपसे गाली गलौज कर रहा हो, आपको अपने पार्टनर पर शक हो कि यार ये मेरे साथ कुछ गलत कर सकता है, तो उससे पहले अपने परिवार को बताएं, अपने दोस्तों को बताएं, अपने रिलेटिव में बताएं, तो ये आपके लिए सावधानी रहेगी। तो अगर आप भी लिव इन रिलेशनशिप में रहते हो तो ये कुछ बातें आपको नॉलेज में रखनी होगी, वरना आपके साथ में भी कुछ अनहोनी घट सकती है।